हेलो दोस्तों, Property Gurukul में आपका बहुत बहुत स्वागत और मैं हूं Rajwant Singh Mohali, real estate mentor, real estate coach and real estate books का ऑथर। आज का टॉपिक Real Estate को लेके है। ये मैंने लिखा है psychological effects in real estate. आप भी सुन के हैरान हो गए कि Real Estate और psychology का आपस में क्या संबंध है। बहुत संबंध है दोस्तों। मैंने अपनी ज़िंदगी में Real Estate में बहुत बार साइकोलॉजिकल, साइकोलॉजिकली लोगों को डील किया है और साइकोलॉजिकली डील करने का ये फ़ायदा होता है कि वो आदमी हमारी 100% बात मानने को तैयार हो जाते हैं, या, अ, दूसरे लफ्ज़ों में ये कहो कि हमारी जो हमारे साथ उनकी कमिटमेंट होती है, ज़बानी कमिटमेंट हुई होती है, डील करने के बाद उन कमिटमेंट्स के ऊपर वो खड़ने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो मैंने ये लिखा है कि इसमें कैलकुलेटेड रिस्क के हिसाब से मैंने लिखा है। एक बार हम 2007 या 8 की बात है, हमने सरहंद फतेहगढ़ साहब में एक कॉलोनी बनाई और उसमें 238 प्लॉट थे। 238 प्लॉट थे और जो कॉलोनी की मेरी तरफ की जो ड्यूटी करी मेरे को दी गई मेरे पार्टनर के द्वारा कि आप सेल को देख लो। मैंने कहा चलो ठीक है। हमारा मीटिंग हुई, हमने किस रेट में सेल करनी है और कितनी देर में पेमेंट लेनी है, इस बात पे हमारी जब बात हो गई तो मैंने अगले दिन वहाँ पर जो प्रॉपर्टी एजेंट थे सरहंद में, वो सारे के सारे मैंने बुलाए अपने पास शाम को और उनको जो भी चाय पानी और जो भी हमें उनको खिलाना पिलाना था खिलाया पिलाया और उनको बोला गया कि यार ये प्लॉट हमने बेचनी है और आपको पाँच पाँच प्लॉट मैंने दे, मैं देता हूँ। तो क्या वो, कुछ आदमियों ने कहा ठीक है जी, कुछ आदमियों ने कहा सर हमारे पास तो पैसे नहीं है। मैंने कहा तुम्हारे पास एक प्लॉट के 500 रुपया है, सिर्फ 500 रुपया है। तो कहते हैं हाँ 500 तो है। तो मैंने कहा आपको 5 प्लॉट दे दिए और 5 प्लॉट का आपने 2500 रुपये देना है सिर्फ, और आपके साथ ये कमिटमेंट है, यदि आपको प्लॉट आपसे ना बिके या आप किसी तरीके से इसमें पेमेंट करने की आप में हिम्मत ना हो या किसी तरीके से इसको डील को सिरे चढ़ाने में ना, आपका सारा पैसा वापस कर जाएगा। ये मेरे कैलकुलेटेड रिस्क थे। मैंने 500 रुपये में प्लॉट बुक करवा दिया उसको, मेरा क्या रिस्क है यार, वो 500 रुपये लेके चला गया, 500 रुपये मेरे को दे के चला गया पर प्लॉट। और उसमें psychology ये थी कि मैंने उनसे 500 रुपया लिया और साथ में उनसे कमिटमेंट ली कि वो बेचेंगे प्लॉट।
पाँच सौ रुपया देने के बाद, पर प्लॉट पाँच सौ रुपये देने के बाद जब वो प्लॉट बेचेंगे तो मेरे से बीस हज़ार रुपया कमीशन भी था उनको। तो हंड्रेड परसेंट उन लोगों ने पूरा अपना जोर लगाया। मैंने चाहे उनसे पैसे कम लिए, लेकिन उनको एक साइकोलॉजिकली अपने साथ कमिटमेंट उनसे ले ली, उनके साथ मेरी एक बॉन्डिंग होगी कि यार ये प्लॉट तुमने बेचनी है। तो you won't believe, पंद्रह दिन के बीच बीच सारे के सारे प्लॉट, उसमें तकरीबन पचहत्तर परसेंट प्लॉट, दो सौ अठत्तीस में से दो सौ प्लॉट मेरे सेल हो गए थे। और 200 प्लॉट सेल होने का मतलब ये है कि हमने उसमें से पचहत्तर परसेंट के आसपास माल बेच दिया। फर्क क्या था, यदि हम आज प्लॉट बेचते तो हमें दो या तीन दिन में हमें एडवांस मनी चाहिए होता, जिसको हम अर्नेस्ट मनी बोलते हैं। इसमें मैंने उनको क्या किया, पाँच सौ रुपये लेने के बाद उनको पंद्रह दिन का टाइम दे दिया। वो पंद्रह दिन के टाइम में उन्होंने कभी रिश्तेदार के पास जाओ, कभी अपने दोस्त के पास गए, कभी किसी के पास गए, उन्होंने जाके उनको कन्विंस किया और कन्विंस करके हमारे प्लॉट बिके। पाँच सौ रुपये लेने से बाद जो मैंने महसूस किया कि मैं उनको, उनसे कमिटमेंट ले ली मैंने, और कमिटमेंट लेने के बाद उनके जो एफर्ट्स थे, यदि मैं उनसे पैसे ना लेता, कमिटमेंट ना लेता, तो उनके एफर्ट ठीक ठीक रहते, नॉर्मल रहते, तो उनके एफर्ट्स ही चार गुना बढ़ गए, चार गुना, पाँच गुना, छः गुना। उनको मतलब एक ज़िंदगी मौत का जैसे सवाल हो जाता है उस तरीके हो गया। और जब, जब उनको ज़िंदगी मौत का सवाल जब हो जाता है तो आदमी हर जगह पे हाथ पैर मारता है। और सिंपल बात यह है, कोई भी आदमी, कोई भी व्यापारी अपनी कमिटमेंट से पीछे नहीं हटना चाहता जब तक कि वो बहुत ज़्यादा मजबूर ना हो। किसी पार्टी का चेक बाउंस होता है, वो कोशिश करता है लास्ट मोमेंट तक कि ये चेक पास हो जाए, ये चेक ऑनर हो जाए, और फिर कोई कोई मजबूरी आए तो ही डिसऑनर होता है। तो मैंने उनसे कमिटमेंट ली और कमिटमेंट लेने के बाद उन्होंने अपनी एफर्ट्स ज़्यादा तेज़ किए और रिज़ल्ट उसका मेरे को मिला। मैं आपको इस डील में, इस वीडियो में यही कहना चाहता हूं कि आपने पैसे के पीछे नहीं भागना। Do not hanker after the money. पैसा अपने आप आ जाएगा। आपको लोगों को डील करना आना चाहिए। यदि आप लोगों को डील कर लोगे तो हंड्रेड परसेंट पैसा अपने आप ही आता जाएगा। पैसा कमाना उतना मुश्किल नहीं है जितना बंदे कमाना मुश्किल है। जो आदमी आदमी कमाने सीख गया तो उसके पास पैसा अपने आप ही आता रहता है। इसी तरीके से हमने डेराबस्सी में एक प्रॉपर्टी ली। दिलीप सिंह मेरे दोस्त, उन्होंने मेरे को प्रॉपर्टी दिलाई। गुड़गांव में बंदा रहता था, उसमें psychology मैंने कैसे लगाई, हम सौदा करने के लिए गुड़गांव चले गए। उन्होंने मेरे से पूछा कि आपने पेपर देख लिए? मैंने कहा नहीं, हमने कुछ नहीं देखा। तो कहते जी पेपर तो देख लेने दे। मैंने कहा नहीं, मैं आपको देख रहा हूँ, जगमोहन सिंह का नाम। मैंने कहा आप, मैं आपको देख रहा हूँ, मैं पेपर को नहीं देख रहा, मेरे को पेपर देखने की जरूरत ही नहीं। कहते जी फिर भी कोई बात। मैंने कहा यार हम, हमारी बात ही नहीं, आप मेरे से पैसे ले लो, हमने साई दी और साई देने के बाद यदि कोई प्रॉब्लम हुई पेपरों में तो आप मेरे से मेरे पैसे वापस कर देना, नहीं हुई प्रॉब्लम नहीं है पेपरों में तो आप मेरे से आगे ये अपने पैसे अपने ले लेना। तो वो उस बात के ऊपर उसको psychological effect हो गया। और दूसरी बात मैंने ये कही उसको कि जगमोहन सिंह जी आज ये प्रॉपर्टी हम आपसे ले रहे हैं, कल को हो सकता है आपके पास हमारे से ज़्यादा कीमत देने वाला ग्राहक आ जाए, तो फिर आप क्या करोगे? वो कहते जी मेरी गर्दन कट जाए, मेरी गर्दन कट जाएगी, लेकिन मैं अपनी कमिटमेंट से पीछे नहीं हटूंगा। मैं ये बात, ये कमिटमेंट लेके साइकोलॉजिकली इफेक्ट मतलब इसमें डाल के मैं बेफिक्र हो गया। और हमने आके पाँच सात दिन उसकी पूरी प्रॉपर्टी की छानबीन छानबीन की, उसमें से कागज पत्तर देखे, पटवारी के पास गए, इधर उधर गए, सभी को पता किया कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब हमें मेरी पूरी तसल्ली होगी तो हमने जाके उनको फ़ोन कर दिया कि आप आके पेमेंट ले जाओ। तो हमने पेमेंट दी उनको। पेमेंट के बाद छः महीने का हमारे पास टाइम था, हमने तीन महीने में उनको पेमेंट कर दी, क्योंकि वो प्रॉपर्टी इतनी बढ़िया प्रॉपर्टी थी और बिकने वाली प्रॉपर्टी थी, तो हमने वो तीन महीने में ही उनको पेमेंट कर दी। लेकिन वहाँ पर जो लोग थे, जो लोग डेरा बसी में, ये प्रॉपर्टी डेरा बसी में थी, तो डेरा बसी में जो लोग थे उनको मेरे को ये नहीं समझ आई कि उनको कैलकुलेशन में कहाँ प्रॉब्लम आ रही थी, बंदे को डील करने में कहाँ प्रॉब्लम आ रही थी। बंदे प्रॉपर्टी देने के लिए तैयार हैं, हम खरीदने के लिए तैयार हैं, फिर भी क्या प्रॉब्लम थी पता नहीं, मेरे को नहीं पता। लेकिन जब मैं उनके पास गया, जगमोहन सिंह के पास गया और उनके पार्टनर बुलाए, पार्टनरों के सामने यही बात की कि मेरे के मेरे बाद यदि आपके पास ज़्यादा कीमत का ग्राहक आएगा तो क्या करोगे? वो कहते हैं जी हमारी जो मर्जी, हम अपनी जुबान नहीं कटने दें। बस ये कमिटमेंट थी जिसको मैं साइकोलॉजिकली मतलब कमिटमेंट, psychology कमिटमेंट बोल सकता हूँ। तो ये उन्होंने मेरे साथ बात कर ली और मैं बेफिक्र हो गया और हमारी डील सिरे चढ़ गई, हमें ठीक पैसे बचे उसमें और रेपुटेशन भी बनी। सो दोस्तों ये जो psychological effect है ये आप RealEstate में इसको लागू कर सकते हो, कोई वो नहीं है। आपने सामने वाले बंदे को किस तरीके से डील करना है इसके ऊपर डिपेंड करता है। कोई गुंजाइश नहीं छोड़नी आपने उसके ऊपर, कागज पत्रों के हिसाब से, फाइनेंस फाइनेंशियल कमिटमेंट के हिसाब से और psychological effect देने के हिसाब से कोई कसर नहीं छोड़नी। आप यदि कोई कसर नहीं छोड़ोगे तो आपकी डील बेस्ट डील हो सकती है। और ये भी सबसे बड़ी बात है, जो आदमी बेस्ट परचेजर होता है वही बेस्ट सेलर होता है या वही बेस्ट अर्नर होता है। जो आदमी बेस्ट परचेजर है वही आदमी सबसे ज़्यादा पैसे कमाता है, क्योंकि ये आम तौर पर कहा जाता है या it is a universal truth कि आपकी जो कमाई है सिर्फ प्रॉपर्टी या कोई भी आइटम खरीदते वक्त तय होती है, बेचना तो आपको मार्केट के हिसाब से ही पड़ता है। ये बात अलग है कि थोड़ा बहुत कई बार रेट चढ़ जाते हैं, रेट मतलब रेटों में उछाल आ जाता है, वो बात अलग है। लेकिन जिस दिन आप प्रॉपर्टी खरीद रहे हो उस दिन के रेट क्या हैं, उस दिन की शर्तें क्या हैं, उसके ऊपर आपका प्रॉफिट जो है वो निर्भर करेगा। So be the best buyer. आपको इस वीडियो के जरिए मैं यही सलाह देना चाहता हूं कि आप भी बेस्ट परचेजर बनने की कोशिश करो। बेस्ट परचेजर किस तरीके से बनोगे? आपने हर एंगल से प्रॉपर्टी को डील करना है, प्रॉपर्टी मालिक को भी डील करना है, प्रॉपर्टी मालिक को डील करके साइकोलॉजिकली भी उसको सेट करना है ताकि वो आपके सौदा यदि रेट बढ़ जाता है तो वो मुकर ना सके या आपकी डील को कहीं भी नुकसान ना पहुंचा सके, आपके प्रॉफिट को नुकसान ना पहुंचा सके। आज के लिए इतना ही। ये वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर कर देना और इसके ऊपर कमेंट करना, आपस में आपस में दोस्तों में चर्चा भी कर लेना, क्योंकि ये वीडियो इस तरीके की वीडियो बहुत कम आती है। RealEstate के चैनल और भी बहुत हैं, लेकिन मेरा ख्याल है भी इस तरीके की जो ट्रेनिंग है, इस तरीके की बातचीत है, लोग शेयर नहीं करते। ये मैं अपनी ज़िंदगी का, पूरी ज़िंदगी का निचोड़, पूरी ज़िंदगी का तजर्बा आपके साथ शेयर करता हूँ। हाँ, जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया दोस्त ने, वो चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन जरूर दबा देना ताकि इस ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो जाए। मिलता हूँ बहुत जल्दी एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखें, सीखते जाएं और आगे बढ़ते जाएं। बढ़ेंगे हम यदि हम पढ़ेंगे हम तो हमारा पढ़ना या हमारा सीखना बहुत ज़रूरी है। यदि हमने ज़िंदगी में ग्रोथ चाहिए, हमें ज़िंदगी में सक्सेस चाहिए। थैंक यू वेरी मच, मिलता हूँ जल्दी।